chattisgarh विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने नई दिल्ली में आयोजित दसवें राष्ट्रमंडल संसदीय संघ भारत क्षेत्र की बैठक में भाग लिया। इस महत्वपूर्ण बैठक के दौरान उन्होंने सतत और समावेशी विकास में विधायिका की भूमिका पर अपने विचार साझा किए और विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डाला कि किस प्रकार से विधायिका एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए देश और राज्यों के विकास को प्रोत्साहित करती है। उन्होंने इस बैठक में chattisgarh विधानसभा के महत्वपूर्ण निर्णयों का भी उल्लेख किया। डॉक्टर रमन सिंह ने बैठक के महत्व पर जोर देते हुए कहा कि राष्ट्रमंडल संसदीय संघ जैसे मंच न केवल विभिन्न राज्यों के बीच ज्ञान और अनुभवों का आदान प्रदान करने का अवसर प्रदान करते हैं, बल्कि ये भी सुनिश्चित करते हैं कि सतत विकास और समावेशी विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए विधायिकाओं के बीच समन्वय बना रहे।
महत्वपूर्ण विषय सतत और समावेशी विकास, सीपीए की बैठक। और ये बैठक इंडिया रीजन जिसमें सभी राज्य chattisgarh हिंदुस्तान के आते हैं और इसमें चेयरपर्सन होते हैं हमारे स्पीकर साहब बिरला जी, ओम बिरला जी। और इस बैठक में उपस्थित रहे राज्यसभा के डिप्टी स्पीकर मौजूद रहे और सभी राज्यों के स्पीकर आए, डिप्टी स्पीकर आए और वहां के विधानसभा के सचिव आए। ये दसवां सीपीए की बैठक है और इस बैठक का जो मुख्य एजेंडा रहा और जो मुख्य चर्चा का विषय रहा दो दिन तेईस और चौबीस में, सतत विकास और समावेशी विकास, यानी डेवलपमेंट तो होना चाहिए मगर समावेशी विकास होनी चाहिए। इसका मतलब ये है कि राज्य सरकार की योजना और योजना का क्रियान्वयन समाज के गरीब से गरीब वर्ग तक, समाज के सभी अंग तक पहुंचे और समावेशी विकास में वो चाहे आईएमआर हो, एमएमआर हो, माल न्यूट्रिशन हो, कुपोषण हो, गरीबी के खिलाफ लड़ाई हो, रोजगार का विषय हो, पर्यावरण का विषय हो, ये सब मिलके एक डेवलपमेंट की कल्पना ऐसे होती है कि सिर्फ विकास या डेवलपमेंट विनाश के लिए ना हो, विकास के काम भी हो तो प्रकृति को बचा के रखे। और खास तौर से आज इस बात की चर्चा हो रही कि पावर जनरेशन फॉसिल फ्यूल से हट के हम दूसरे फ्यूल में जाकर कार्बन का बैलेंस कैसे कर सकते हैं। ये बहुत सारे गंभीर विषय है और खास तौर से जो प्रकृति और जिस प्रकार से वातावरण में परिवर्तन हुआ है और इकोसिस्टम बदलता जा रहा है, उसका उत्पादन में भी असर होगा और कुपोषण और गरीबी में भी असर होगा। तो सीपीए की जो इस बैठक में महत्वपूर्ण विषय है, जिसमें chattisgarh के कुछ विषय बेस्ट प्रैक्टिसेस हम अपने अपने स्टेट में, छोटा स्टेट है, चौबीस साल पहले बना chattisgarh, पर इस स्टेट में भी हम अपनी विधानसभा में कुछ मान्यताएं बनाते हैं, क्योंकि कानून बनाना विधानसभा का काम, पार्लियामेंट का काम है। नियम और नियम में बनाने की प्रक्रिया में मगर जो कानून बनाने वाले हैं वो कितने बेहतर तरीके से उस असेंबली में काम कर रहे हैं, लोकसभा में काम कर रहे हैं। तो हमने छत्तीसगढ़ में अपने लिए अनुशासन बनाया है कि छत्तीसगढ़ के विधानसभा में हम सबने मिलकर तय किया कि छत्तीसगढ़ के विधानसभा में कोई यदि बेल में जाएगा तो अपने आप वो निष्कासित हो जाता है, कोई मार्शल लाने की जरूरत नहीं पड़ती, तो अनुशासन बना रहता है। ये अपने आप में एक परंपरा है। दूसरा हम लोगों ने किया कि नक्सल के इशू के लिए जब चर्चा हो रही होनी थी तो हमने क्लोज डोर मीटिंग किया। आठ घंटे की मीटिंग हुई जिसमें कोई मीडिया भी नहीं था, अधिकारी भी नहीं थे और हम सब ने खुलकर विषय पे चर्चा की और बातचीत की कि वो विधानसभा छत्तीसगढ़ के लिए एक बेहतर। तीसरा विषय छत्तीसगढ़ के विधानसभा में जो भी सत्र हमारा होता है, हम कोशिश करते हैं कि बजट के सभी विषयों पे लगातार चर्चा हो, गिलोटिन करने की जरूरत ना हो और ये परंपरा को अभी तक हमने बना के रखा है। तो छत्तीसगढ़ के विधानसभा 24 साल ही हुए हैं छत्तीसगढ़ में, मगर एक विशिष्ट परंपरा को जीवित रखा है। और सीपीए की अगली बैठक जो कॉमनवेल्थ कंट्री है उसके ऑस्ट्रेलिया में बैठक होने वाली है, जिसमें सभी स्पीकर जाएंगे, सचिवगण जाएंगे और बाकी सदस्य जाएंगे और उसमें फिर उस पूरे कॉमनवेल्थ कंट्री के बाकी लोग आएंगे और अन्य विषय, अलग अलग विषयों पे वहां पे चर्चा होगी, अलग अलग समस्याओं की बातचीत होगी और हम कानून बनाने की प्रक्रिया में कैसे आगे बढ़ सकते हैं उस दिशा में भी हम काम।